हेलो दोस्तों, मैं RAM VYAS YADAV, आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में सभी का स्वागत है। चलिए मैं आप लोग के लिए एनसीएल के लिए मस्ट क्वेश्चन, वीवीआई क्वेश्चन आप लोग के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो चलिए सभी विद्यार्थी वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखिएगा, जिससे कि आप लोग को पूरा पूरा लाभ मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। दोस्तों दोस्तों चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। आपको लिए ट्वेंटी क्वेश्चन का ये क्लास है, ट्वेंटी को क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चन जो है बहुत ही लाभदायक आपके लिए होगा। तो आप कहीं मत जाइए, बने रहें, शुरू से अंत तक देखिए। बहुत ही जैसे जैसे क्वेश्चन आगे बढ़ेगा शानदार क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या बोलता है। आज का पहला क्वेश्चन है कि कार्य अध्ययन में प्रयुक्त आधारभूत औजार है कौन सा? ऑप्शन आपका सामने है, ग्राफ पेपर, प्रक्रिया तालिका, योजना तालिका, स्टॉप वॉच। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number D, stop watch. कार्य अध्ययन में प्रयुक्त आधारभूत औजार जो हमारा होता है स्टॉप वॉच होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पीपीईएस का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन आपका सामने है, public private entrepreneurship, personal protective equipment, personal protection internationally और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, पीपीईएस का अर्थ होता है personal protective equipment. Option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। आप सारा क्वेश्चन के सारा क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि सारा के सारा एग्जाम में पूछने वाला क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> मशीनों को ओवरहॉलिंग करते समय जब पार्टों को खोला जाता है तो उस समय सबसे महत्वपूर्ण क्या करना चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, सभी पार्टों को बारी बारी खोलें, खोले गए पार्टों को असेंबल करते समय कठिनाई न आए इसके लिए पार्टों को पर पहचान चिन्ह लगाना चाहिए, जो पार्ट न खुले उन्हें हथौड़े की चोट लगानी चाहिए, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B. Option number B हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। यानी खोले गए पार्टों को असेंबल करते समय कठिनाई न आए इसके लिए पार्टों पर पहचान चिन्ह लगाना आवश्यक होता है, जरूरी होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी समय में मांग की मात्रा के उत्पादन की नीति में होती है, क्या होता है भाई? ऑप्शन आपका सामने है, उत्पादन स्तर की नीति, पीछा करने की नीति, उप ठेकेदारी नीति या फिर टीक्यूएम नीति।
तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, पीछा करने की नीति हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। किसी समय में मांग की मात्रा के उत्पादन की नीति में होती है पीछा करने की नीति। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस मटेरियल हैंडलिंग साधन का उपयोग फिक्स्ड रूट तथा फिक्स्ड एरिया में मटेरियल के मूवमेंट के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, क्रेने, पैलेट्स, इंडस्ट्रियल ट्रक, एलिवेटर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, क्रेने। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ये जो हमारा है निम्न में से किस मटेरियल हैंडलिंग साधन का उपयोग फिक्स्ड रूट तथा फिक्स्ड एरिया में मटेरियल के मूवमेंट्स के लिए किया जाता है? तो क्रेने का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि सामग्री परिवहन के लिए वाहनों का उपयोग तब किया जाता है जब व्यापक अवस्थाओं में सम्मिलित हो। ऑप्शन क्या है? समान भार, सामग्रियां तुलनात्मक रूप में निरंतर चलती रहे, मार्ग परिवर्तन ना हो, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number D, all of the above, उपयुक्त सभी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। मशीनों के स्टैटिक टेस्ट में क्या होता है भाई? मशीन को चलाकर देखा जाता है, मशीन को चलाया नहीं जाता है, मशीन को बिना चलाए उसकी फ्लैटनेस, एलाइनमेंट और समानता चेक की जाती है, उपयुक्त कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, मशीन को बिना चलाए उसकी फ्लैटनेस, एलाइनमेंट और समानांतरता चेक की जाती है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि मशीनों को डायनाम डायनामिक टेस्ट में की जाती है, क्या किया जाता है? ऑप्शन सामने है, मशीन को चलाकर उसकी शुद्धता चेक की जाती है, मशीन को चलाया नहीं जाता है और उसकी फ्लैटनेस व समानांतरता चेक की जाती है, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, मशीन को चलाकर उसकी शुद्धता चेक की जाती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है किसी टूल के जीवन काल को समाप्त कहा जाता है यदि क्या होगा भाई? ऑप्शन आपका सामने है, खराब सरफेस फिनिश प्राप्त किया जा, जाता हो, पावर में अचानक वृद्धि हो, डाय डायमेंशनल स्थिरता, अस्थिरता के साथ ही घर्षण के कारण फ्यूमिंग और ओवरहीटिंग हो, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा option number D, option number D उपयुक्त सभी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। यानी खराब सरफेस फिनिशिंग प्राप्त किया जाता हो, या फिर पावर में अचानक वृद्धि हो, या फिर डायमेंशनल अस्थिरता के साथ ही घर्षण के कारण फ्यूमिंग और ओवरहीटिंग हो, तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी यांत्रिक मशीन के रख रखाव व मरम्मत के लिए उसकी नियमित अच्छी तरह से सफाई व धुलाई करनी होती है, यह किस लिए आवश्यक है? ऑप्शन आपका सामने है, किसी घिसे टूटे फूटे पुर्जों को पता करने के लिए, किसी रिसाव का पता करने के लिए, हाइड्रोलिक व स्नेहक तेल का अप्रदूषित होना सुनिश्चित करने के लिए, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। यानी किसी घिसे टूटे फूटे पुर्जों को पता करने के लिए, किसी रिसाव का पता करने के लिए, हाइड्रोलिक व स्नेहक तेल का अप्रदूषित होना सुनिश्चित करने के लिए, तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। <clears throat> चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, बहुत ही लाजवाब और शानदार क्वेश्चन आपके लिए है। आप वीडियो को बिना स्किप किए बने रहें और वीडियो अगर अच्छा लगे दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। किसी मशीन के घिसे हुए बल्ब की मरम्मत के लिए निम्नलिखित यंत्र का प्रयोग होता है। Fine grinder, valve face grinder, valve sheet cutter, valve repair. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा option number D, valve repair. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किसी मशीन पर काम करते समय निम्नलिखित में से किसका पहन, पहना जाना सुरक्षित है? क्वेश्चन फिर से एक बार रिपीट करता हूँ। किसी मशीन पर काम करते समय निम्नलिखित में से किसका पहनना जाना सुरक्षित है? कवर सीट, मल्फर, मफलर, सैंडल, बेल्ट। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा covering sheet, option number A. Option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। कवरिंग सीट पहनना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि मशीन आदि के किसी भी अवयव की श्रांति आयु को सुधारा जा सकता है। ऑप्शन आपका सामने है, शॉर्ट पिनिंग करके, पॉलिशिंग करके, इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके, कोटिंग यानी अवलेपन करके। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके। ऑप्शन नंबर सी इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। मशीन आदि के किसी भी अवयव की श्रांति आयु को सुधारा जा सकता है किसके द्वारा? इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके सुधारा जा सकता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, मशीन अनुरक्षण नियमावली में मशीन को चिकना की निरंतरता के संबंध में वर्ग चिन्ह किसका प्रतिनिधि करता है, है या करता है? ऑप्शन आपका सामने है, रोज चिकना करना, साप्ताहिक चिकना करना, मानसिक चिकना करना या फिर वार्षिक चिकना करना। क्वेश्चन है, मशीन अनुरक्षण नियमावली में मशीन को चिकना की निरंतरता के संबंध में वर्ग चिन्ह किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो ऑप्शन आपका सामने है। मैं इंग्लिश का भी क्वेश्चन आपको दिखा दे रहा हूँ, आप इंग्लिश का भी क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे इंग्लिश का क्वेश्चन भी दिया हुआ है। चलिए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, मासिक चिकना करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा मासिक चिकना करना हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। <clears throat> चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि मशीनों में अचानक आई खराबी को दूर करने को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, routine maintenance, preventive, preventive maintenance, breakdown maintenance, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा? Option number C, breakdown maintenance हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। मशीन में अचानक आई खराबी को दूर करने को कहते हैं क्या? ब्रेकडाउन मेंटेनेंस हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि मशीनों के दैनिक रख रखाव को कहते हैं, क्या कहते हैं? Breakdown maintenance, routine maintenance, preventive maintenance, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, correct answer, right answer, routine maintenance. Option number B में दिया हुआ है रूटीन मेंटेनेंस हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि पहले से निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार की जाने वाले मेंटेनेंस को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, preventive maintenance, breakdown maintenance, routine maintenance, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, preventive maintenance कहते हैं। पहले से निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार की जाने वाली मेंटेनेंस को कहते हैं प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है ब्रेकडाउन मेंटेनेंस की सबसे मुख्य हानि है कौन सा भाई? ऑप्शन आपका सामने है, उत्पादन में रुकावट, शुद्धता का स्तर प्रभावित होना, आर्थिक नुकसान, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, आर्थिक नुकसान। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। ब्रेक डाउन मेंटेनेंस की सबसे मुख्य हानि क्या होता है? आर्थिक नुकसान हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निवारण अनुरक्षण कहलाता है, क्या कहलाता है? दोष निवारण अनुरक्षण, अनुसूची अनुरक्षण, नियमित अनुरक्षण, विशेष अनुरक्षण। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों?
राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, नियमित अनुरक्षण। ऑप्शन नंबर सी, नियमित अनुरक्षण, निवारण अनुरक्षण कहलाता है नियमित अनुरक्षण। हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, मशीन पार्टों की असेंबली करते समय किस विधि को अपनाना चाहिए? पार्टों को साफ करके फिट करें, जो पार्ट सबसे पहले खोला जाता है वह सबसे अंत में असेंबल हो, जो पार्ट सबसे पहले खोला जाता है वह सबसे पहले फिट हो, इनमें से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, जो पार्ट सबसे पहले खोला जाता है वह सबसे अंत में असेंबल होता है। हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ध्यान रखिए कि जो पार्ट हम सबसे पहले खोलते हैं वो सबसे लास्ट में फिट होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए दोस्तों, ITI GUIDELINE में सभी विद्यार्थीगण को थैंक्स, धन्यवाद, जो कि आप लोग हमें इतना सपोर्ट कर रहे हैं और आप लोग के लिए मैं भी इतना मेहनत कर रहा हूँ। चलिए, बीच में इधर डिस्टर्ब हुआ था, आपको पता है किस लिए डिस्टर्ब हुआ, बार बार बोलना ठीक नहीं है। चलिए इसी तरह बने रहें और अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कराएं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।